Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market में अलग अलग narratives होते हैं, narratives को यहाँ पे फॉलो करना इंपॉर्टेंट होता है, बट जहाँ पे हम लोग बात करते हैं एक रिटेल इन्वेस्टर की, वेल, वो यहाँ पे रन कर रहा होता है टुवर्ड्स that narrative जो आज के टाइम में पंप कर रहा है। यहाँ पे हम लोग बहुत ईजीली बात कर सकते हैं regarding meme tokens. Meme token जहाँ पे पंप होते हुए नजर आते हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स का फोकस यहाँ पे शिफ्ट होता है only towards the meme cryptos. But यहाँ पे बाकी के narratives को हमने इग्नोर नहीं करना है। जहाँ पे हम बात करते हैं एआई की, जहाँ पे हम बात करते हैं गेमिंग की, RWA की, वेल ये नैरेटिव भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। एंड यहाँ पे इस वीडियो में बात करेंगे about three cryptos in one particular category जो अगर आपके पास है तो आप बहुत ईजिली कंफर्टेबली आप लोग बैठ सकते हो एंड एंजॉय कर सकते हो जर्नी जहाँ पे ये नैरेटिव काफ़ी इंपॉर्टेंट एक रोल प्ले कर सकता है। Yes, we are talking about RWA, real world assets, जहाँ पे आप लोगों ने ऑफ लेटली ondo का नाम जरूर सुना होगा, because ondo यहाँ पे पंप कर रहा है तो हर कोई यहाँ पे ondo की तरफ फोकस कर रहा है। बट ondo के अलावा भी दो और क्रिप्टोज हैं जिसकी तरफ आपने देखना है। ondo में स्पेसिफिकली क्या चल रहा है उसके बारे में भी बात करेंगे, बट बाकी के दो क्रिप्टोज भी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। कौन कौन से वो क्रिप्टोज हैं, क्या चीज़ें चल रही हैं RWA में, RWA की ग्रोथ कब तक हम लोग देख सकते हैं, वेल इन सब चीज़ों के बारे में बात करने के लिए चलते हैं एक बार कॉइन मार्केट कैप में। एंड अगर इस category में ये तीन स्पेसिफिक क्रिप्टोज आपके पास हैं तो आप लोग एंजॉय कर सकते हो ये जर्नी जो हम लोग यहाँ पे इनकाउंटर करेंगे in the upcoming bull season. तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन मार्केट कैप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up 1.41%। Total market cap की बात करें that is 2.57 trillion dollars. Dominance की बात करें बीटीसी का dominance is 53%, ETH dominance on the other hand is 17.9%। Last 24 hours में येस मार्केट यहाँ पे रिकवर हुई है, BTC is up 2.17%, Ethereum is up 0.88%। Cryptocurrency market में बहुत ईजी होता है टू चेंज our narrative, जहाँ पे जो नैरेटिव प्ले आउट कर रहा होता है हमारा पूरा फोकस उस नैरेटिव के आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। We forget about the different narrative जहाँ पे हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट्स करी। यस, RWA यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। जब भी Blackrock यहाँ पे बात करता है regarding tokenization of assets, well वो फोकस जो है वो वापस से आता है टुवर्ड्स RWA। एंड then हम लोग यहाँ पे सर्च कर रहे होते हैं कि RWA में कौन कौन से क्रिप्टोज हमारे पास होने चाहिए। ज्यादा क्रिप्टोज के बारे में बात नहीं करेंगे, तीन ऐसे क्रिप्टोज बताएंगे जो RWA में अगर आपके पास हैं तो काफी अच्छे रिटर्न्स आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो from the market. And let us come to this particular category, जहां पे ये category में काफी ऐसे क्रिप्टोज मिलेंगे जो आपके पास ऑलरेडी होंगे। अगर आप टॉप ALTCOINS में इन्वेस्टेड हो तो एवैक्स आपके पास होगा, link आपके पास होगा, आईसीपी, वीचेन, क्योंकि इनका नाम हम लोगों ने काफी बार सुना है। प्रीवियस बुल सीजन में ये काफी अच्छा परफॉर्म करते हुए आए थे and people are heavily invested in them. But यहाँ पे ondo काफी अच्छी करंटली प्रोग्रेस कर रहा है and people have their questions on Ondo कि ondo कहाँ तक जा सकता है, क्या ये करेक्ट टाइम है to buy Ondo, and Ondo का फ्यूचर क्या नजर आता है। ये तीन मेजर क्वेश्चन यहाँ पे एक रिटेल इन्वेस्टर के रहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसी प्रोजेक्ट के बारे में, जहां पे हम ondo को देखते हैं in last one year, yes it has pumped approximately 794%।
हम लोगों की जो बाइंग प्राइस थी of Ondo that was somewhere around 70 to 80 cent, जहां पे ये मार्च ऑफ 2024 टू मई ऑफ 2024 तक इसी प्राइस पॉइंट के आसपास चल रहा था। And this was our buying zone जहां पे हमने ondo को परचेज करा। यस, यहाँ पे काफी लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने ondo को परचेज करा है 20 cents, we missed it out, but यहाँ पे हम लोगों ने जहाँ पे परचेज करा है we expect Ondo to at least give us 10 to 15 to 20 x return, depending कि ondo यहाँ पे कितने लोग परचेज करते हैं, क्या फ्यूचर रोड मैप रहता है, आगे जाके क्या हम लोग यहाँ पे देखते हैं Blackrock to invest in tokenization of assets. हाल फिलहाल में उनकी बात करें, यस हम लोगों ने काफी बार ये सुना है कि Blackrock यहाँ पे काफी इंटरेस्टेड है इन टोकनाइजेशन ऑफ एसेट्स, तो यस ondo यहाँ पे काफी अच्छा रोल प्ले करेगा। जो हमारा बाइंग प्राइस है that is not a bad price. In fact वहां से अगर हम आज भी कंपेयर करते हैं, हम लोगों ने अपनी अपनी इन्वेस्टमेंट जो है वो ऑलमोस्ट डबल कर चुके हैं। द क्वेश्चन इज कि आज के टाइम में काफी ऐसे लोग हैं जो ये पूछते हैं क्या ये करंट प्राइस सही टाइम है to purchase Ondo, and that was the question जो काफी लोग इस प्राइस पॉइंट में भी पूछ रहे थे। एवरी टाइम आपको हल्का सा भी शक होता है कि इसका प्राइस ऑलरेडी पंप हो चुका है, मार्केट में आप ये शायद वापस से डिप कर सकता है। I would again से कि आप लोग डीसीए करते हुए चलो, वो प्रोजेक्ट जो आपको लगते हैं कि पंप हो चुके हैं वापस फॉल कर सकते हैं, डीसीए से अच्छा ऑप्शन और कोई भी नहीं है, because then you will be confident about that project. Ondo आज के टाइम में जहां पे one dollar forty five cents का है, I see the price going up, but just in case यहाँ पे शॉर्ट टर्म में because मार्केट वॉलेटाइल रहती है, ondo अगर यहाँ पे फॉल करता है तो one dollar and twenty cents, you will be nervous अगर आपने सारी इन्वेस्टमेंट इस प्राइस पॉइंट पे करी है। सो यस, डीसीए करते हुए चलो अगर आपको ये लगता है कि ondo यहाँ पे फॉल कर सकता है, but Ondo is one project जो मेरे हिसाब से हर पोर्टफोलियो में अपनी जगह जरूर बनाता है आज के टाइम में, एंड बहुत ईजी एक प्रोजेक्ट है जहां पे 10, 15 टू 20 एक्स रिटर्न्स तक ये देने की एक पॉसिबिलिटी रखता है from the current price as well. Well, जहां पे हम बात करते हैं इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई की, वेल वो अभी अभी इसने टच करा है। ondo इनफैक्ट हर दूसरे दिन अपना एक नया ऑल टाइम हाई बना रहा है। अगर हम ondo की वेबसाइट में चलें तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो बहुत clearly, the Ondo ecosystem is supported by a diverse range of institutional and crypto native partners and service providers. यहाँ पे बहुत बड़े नाम आपको दिखाई देते हैं, the name of Blackrock, the name of Morgan Stanley, Mantle यहाँ पे आपको दिखाई देता है, कॉइनबेस यहाँ पे दिखाई देता है, पॉलीगॉन में यहाँ पे आपको दिखाई देता है, यर्न फाइनेंस यहाँ पे दिखाई देता है, इंजेक्टिव यहाँ पे आपको दिखाई देता है। सो सेइंग कि यहाँ पे बैकअप जो है ondo का काफी ज्यादा स्ट्रांग है, एंड ओनली वन नेम यहाँ पे काफी है जिसका नाम है Blackrock. वो जब तक यहाँ पे है तो यस वी आर कॉन्फिडेंट कि ondo में काफी अच्छे अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है। एंड नॉट ओनली दिस, ये एक आर्टिकल जो है यहाँ पे पब्लिश भी हुआ था जिसको आप खुद ब खुद भी पढ़ सकते हैं, the market leader in tokenization of real world asset. So yes, अगर RWA का यहाँ पे नैरेटिव कैरी फॉरवर्ड होता है, टोकनाइजेशन का अगर यहाँ पे नैरेटिव जो है वो आगे बढ़ता है, तो ondo में काफी अच्छे गेन्स हैं जो हम लोग ले सकते हैं। But Ondo is one crypto एक ऐसा crypto है जिसके बारे में हर कोई जानता है, हर कोई बात भी कर रहा है। I am sure काफी ऐसे इन्वेस्टर्स होंगे जिनके पास ondo ऑलरेडी होगा। यहाँ पे दो और प्रोजेक्ट्स आते हैं, one of them is a low cap crypto. Yes, थोड़ा सोच समझ के इन्वेस्ट जरूर करिएगा in a low cap crypto, but हम लोगों ने यहाँ पे वो रिस्क लिया। एंड इस प्रोजेक्ट का नाम है realio. Realio network के नाम से आता है, rio के नाम से आता है। अगर हम यहाँ पे एक्सचेंजेस की बात करें तो ज़्यादा एक्सचेंजेस में अवेलेबल नहीं है, बट यस कूकॉइन में अगर आपका अकाउंट है, मैक्सी में अकाउंट है, बिंग एक्स में अगर आपका अकाउंट है, तो यहाँ पे जाके आप इसको परचेज कर सकते हो। realio की हम लोग बात करें तो हमने काफ़ी अच्छे प्राइस पॉइंट में rio में इन्वेस्ट करा था एंड यस करंटली हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट में। ऑल्दो हमने यहाँ से अपना इन्वेस्टेड अमाउंट जो है वो बाहर निकाल लिया है, बट लास्ट वन ईयर में it is up 993%। Anybody would say कि आपने अपना इन्वेस्टेड अमाउंट क्यों बाहर निकाला? वेल, जब भी हम लोग इन्वेस्ट करते हैं ना लो कैप Crypto Market में, जब भी वो पंप होता है टू फाइव टू सिक्स एक्स, हम लोग सबसे पहले अपना इन्वेस्टेड अमाउंट बाहर निकालते हैं। एंड उसका रीजन बहुत सिंपल है, ताकि हमें उस crypto में या उस टोकन में कभी भी लॉस ना हो। And that is our scenario in Rio right now, जहां पे अब rio अगर जीरो में भी चला जाता है तो हमारे साथ वो रिस्क नहीं है कि हम लोग यहाँ पे कुछ लॉसेज जो है वो बुक करेंगे। जितना पैसा इन्वेस्ट करा था वो बाहर निकाल लिया है, बट प्रॉफिट अभी भी rio में पड़ा हुआ है। And that is one reason हम लोग यहाँ पे rio को बार बार चेक करते रहते हैं। rio को अगर हम ओवरऑल चार्ट देखें तो यहाँ पे इसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था of somewhere around four dollars and eighty five cents. Twenty twenty one में ये टच करा था somewhere around two dollars and seventy four cents. Social media की माने तो वहां पे ये बोलते हैं कि rio का प्राइस जो है वो फिफ्टीन डॉलर से ट्वेंटी डॉलर्स तक बहुत ईजिली पहुंच सकता है। Well, ten x from the current price Rio वो कर सकता है बिकॉज एक low cap crypto, low cap crypto में हमेशा वो एडवांटेज रहता है। But simultaneously you should look into the circulation supply. 8.76% market में सर्कुलेशन में है एंड ये एक वारिंग फैक्टर जरूर बनता है उन इन्वेस्टर के लिए जो आंख बंद करके इन्वेस्ट करते हैं। टोकनॉमिक्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक रोल प्ले करते हैं and yes you should be aware of it. यहाँ पे rio में वो रिस्क है एंड लो कैप crypto जरूर है, बट वो रिस्क हमें सब में दिखाई देता है। bitcoin क्या पता यहाँ पे one lakh twenty five to one lakh fifty thousand dollars ना पहुंचे, क्या पता bitcoin यहाँ से फॉल करने लग जाए। बट जहाँ पे हम लोग पॉजिटिव है रिगार्डिंग bitcoin, बिकॉज हम जानते हैं कि हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करेगी, वेल rio का भी एक अपसाइड हम लोग डेफिनेटली देखते हैं, जहां पे हम एक्सपेक्ट करते हैं Rio to touch approximately fifteen to twenty dollars, जो हमारा एग्जिट प्राइस भी हो सकता है for Rio from the current price. And ये चीज आप लोगों को देखनी है। rio एक अच्छा crypto है, इसमें कोई डाउट नहीं है। Many people prefer buying Rio over Ondo, but yes vis-a-vis यहाँ पे ऑपोजिट साइड के भी काफी लोग हैं जो प्रेफर करते हैं बाइंग ondo बिकॉज थोड़ा सेफ यहाँ पे वो प्ले करता है अगर हम Crypto Market की बात करें एंड स्पेशली इस category की बात करें। ऑल्दो इस category में अगर वापस आए तो थर्ड crypto पिक करना बहुत डिफिकल्ट है, जहां पे हम लोग बात कर सकते हैं वी चेन को लेके। वी चेन करंटली एंटर करा है RWA में, काफी अच्छी वो प्रोग्रेस कर रहा है। वी चेन हम लोगों ने अपने पोर्टफोलियो में रख भी रखा है।
यहाँ पे हम बात कर सकते हैं क्वांट को लेके। क्वांट के बारे में काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आए थे कि क्वांट के ऊपर एक वीडियो बनाओ। क्वांट के बारे में हम अलग से बात करेंगे। यहाँ पे हम बात कर सकते हैं मंत्रा को लेके, बहुत सारे ऐसे crypto है। पेंडल एक और crypto है जो आता है RWA में, डस्क एक और crypto है जो आता है RWA में। बट RWA में अगर हम लोगों ने पिक करना है तो third crypto would be Chainlink. Chainlink हम लोग सब जानते हैं टॉप altcoin है, बट उसी के साथ साथ chainlink जब से एंटर करा है to RWA, chainlink में एक प्रोग्रेस हमें जरूर देखने को मिली है। लास्ट वन ईयर की बात करें 181% अप। यहाँ पे chainlink का काफी अपर साइड हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं फ्रॉम दी मार्केट, जहाँ पे chainlink हमेशा यहाँ पे फॉल करता है टुवर्ड्स 13 टू 14 डॉलर्स के आसपास, एंड अगेन यहाँ पे पंप करता है नियर टू 20 डॉलर्स। ये एक फेज जो है वो हमें देखने को मिल रहा है in Chainlink from the end of 2023। 2023 से अभी तक की बात करें तो इस जोन में जो है वो chainlink बहुत टाइम से चल रहा है, जहां पे इसका प्राइस अप्रॉक्सीमेटली जाता है towards 13 dollars and upper side की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 20 डॉलर्स के आसपास ये जाता है। chainlink एक ऐसा crypto हो सकता है which can surprise many people. Top 20 में ये एंटर कर चुका है ऑलरेडी। यहाँ पे काफी लोग ये अज्यूम कर रहे हैं कि chainlink टॉप 10 में अपनी जगह बहुत इजीली बना सकता है, and yes we are with them. हम लोगों को भी ये उम्मीद है कि link इस बुल सीजन में काफी अच्छी प्रोग्रेस कर सकता है। जहां पे हम लोग बात करते हैं ग्राउंड फिगर की ऑफ हंड्रेड डॉलर्स, वेल काफी लोग ये बोलते हैं कि वो अंडर वैल्यू प्रिडिक्शन है for chainlink, but yes वहां से हम लोग chainlink को सेल करना स्टार्ट जरूर करेंगे। chainlink के अगर हम प्रीवियस ऑल टाइम हाई की बात करें that was fifty two dollars and eighty eight cents. हम लोग यहाँ पे ऑलमोस्ट डबल देखते हैं from its previous all time high of approximately hundred dollars. At least वहां तक बहुत ईजिली link पहुंच सकता है। लुकिंग इनटू जिन जिन चीज़ों में link आज के टाइम में काम कर रहा है, वेल ये चीज़ें बहुत ईजिली पॉसिबल है इन link. सो यस, ये तीन crypto है इन RWA जो अगर आपके पास है तो आप लोगों ने ज़्यादा यहाँ पे मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। डेफिनेटली rio के बारे में आप लोग अपनी स्टडी ज़रूर करें, बिकॉज एक लो कैप crypto है। यस, लो कैप crypto में वो रिस्क हमेशा रहेगा, बट अदर देन rio यहाँ पे हम ondo एंड link की बात करते हैं तो काफी सेफ crypto हम लोग उनको बोल सकते हैं according to the ranking, but Rio को अंडर एस्टिमेट नहीं करना है, उसके बारे में स्टडी करनी है। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप परचेज कर सकते हो। जैसे कि हम लोगों ने बात करी, rio से हमारा इन्वेस्टेड अमाउंट बाहर है, तो कल के डेट में अगर rio जीरो में भी जाता है तो हमें लॉस नहीं होंगे। Ondo and Link on the other hand हमारा इन्वेस्टेड अमाउंट अभी इनमें पड़ा हुआ है एंड वी आर होपफुल कि ondo, link एंड rio तीनों के तीनों काफी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं from the current price. Although अगर आज के टाइम में आप लोग इन तीनों में से कोई भी crypto परचेज करने की सोच रहे हो एंड ये सोच के डर जाते हो कि ये ऑलरेडी पंप हो चुके हैं, वेल मार्केट में अभी तक वो पीक नहीं बना है। मार्केट में पीक की जहां पे हम लोग बात करते हैं वी स्पीक अबाउट 2025। bitcoin अभी तक हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स को क्रॉस नहीं करा, एक ऐसा साइकोलॉजिकल पॉइंट जहां पे bitcoin काफी टाइम तक रह सकता है। हमारे targets for bitcoin is one lakh twenty five to one lakh fifty thousand dollars and इसके बारे में हम लोगों ने काफी बार बात करी है। वो एक प्राइस रेंज है जो आज के टाइम में अगर हम लोगों को बोला जाए कि कब सेलिंग करोगे तो yes that is a price range जहां पे हम लोग सेलिंग करना स्टार्ट करेंगे। बट जहां पे हम लोग बात करते हैं narratives की, वेल उसको जरूर फॉलो करिएगा। RWA काफ़ी अच्छा प्ले हो सकता है फॉर द मार्केट. जहां पे एक रिटेल इन्वेस्टर का फोकस शिफ्ट हो रहा है टू मीम कॉइन्स, वेल काफ़ी लोग, काफ़ी बड़ी वेल्स यहाँ पे शिफ्ट कर रहे हैं अपने फोकस टू डिफरेंट कैटेगरीज, जहां से रिटेल इन्वेस्टर ऑलमोस्ट बाहर जा चुका है। Something for you to understand, do you want to get into those crypto जो ऑलरेडी पंप हो रहे हैं या हो चुके हैं, या आप लोगों ने अपना फोकस जो है वो शिफ्ट नहीं करना। आई एम नॉट सेइंग कि मीम कॉइन्स में वो पोटेंशियल नहीं है, अभी मीम कॉइन्स में काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है। काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि वो एक सुपर साइकिल बना सकता है इस बुल सीजन में, and I also believe that. हम लोगों के पास भी मीम कॉइन्स है, बट जहां पे हम लोग बात करते हैं यूटिलिटी क्रिप्टोज की, बाकी के narratives काफ़ी अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं। जहां पे हम बात करते हैं gaming, A I, R W A, top altcoins, इनको मिस आउट डेफिनेटली मत करिएगा। यस, आज के टाइम में ये पंप नहीं हो रहे, but a time will come when you will regret कि यार हमने वो सेल ऑफ करके मीम कॉइन्स में क्यों परचेजेस करे। शफलिंग बिल्कुल भी मत करो अपने पोर्टफोलियो की, and that is what we are doing. अपने कोल्ड स्टोरेज वॉलेट में हमने अपने क्रिप्टोज रख रखे हैं and expecting a bull season. Yes, काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हम लोग भी निकालेंगे and we hope the same for you. आप लोगों के क्या थॉट्स हैं रिगार्डिंग RWA? कौन कौन से ऐसे क्रिप्टोज हैं जो RWA में आपने परचेज करके अपने पोर्टफोलियो में रख रखे? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.